नमस्कार, स्वागत है आप सभी का A.N. टीचिंग के इस यूट्यूब फैमिली में और मैं हूं Aditya, A.N. Teaching YouTube family के तरफ से। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने घर में होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए कुछ CTET से संबंधित क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो CTET आगामी जो एग्जाम होने वाला है CTET जुलाई 2020 का, उसी से संबंधित कुछ प्रश्न हम आपके सामने प्रस्तुत किए हैं। इससे पहले हम अपने चैनल पर आपको थ्योरी का वीडियो बहुत सारा प्रोवाइड कर चुके हैं, जैसा कि हमने एन सी एफ 2005, हिंदी शिक्षण, उसके बाद में शिक्षण कौशल आदि सभी टॉपिक वाइज लेक्चर हमने अपने वीडियो में दिया है। आप चाहे तो हमारे वीडियो के प्लेलिस्ट में जा कर के आप हमारा जो पूर्व में दिया गया वीडियो है आप उसको देख सकते हैं। उसी से संबंधित कुछ प्रश्न हम आपके सामने लेकर आए हैं और इस प्रश्न में हम ये नहीं कहेंगे आपको कि यह प्रश्न केवल मनोविज्ञान में पूछा जाएगा या केवल गणित में पूछा जाएगा या संस्कृत में पूछा जाएगा, बल्कि एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको अगर आप समझेंगे, जिसको आप बेसिक अंडरस्टैंड बनाकर चलेंगे, इस क्वेश्चंस के ऑप्शंस को अगर आप समझ के साथ में थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनाकर चलेंगे, तो शायद ये क्वेश्चन जो है आपके लिए बहुत ही लाभकारी हो सकता है परीक्षा के तैयारी के लिए। ठीक है, तो क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात आपको ध्यान देना है, ये बात, कुछ बातें जो हम बोलेंगे वो आपको नोट करना है। नोट ये करना है कि मूलतः CTET में होता क्या है कि आप कोई कोई बच्चा क्या होता है किसी टर्म के, किसी पॉइंट के, किसी शब्द के अर्थ को आप लोग नहीं समझ जाते हैं। ठीक है, अर्थात आप उसके अर्थ को जब तक नहीं समझते हैं तब तक आपको समस्या आती है। जैसे मान लीजिए कि कहीं कहीं ये शब्द आता है सृजनात्मक, ठीक है, सृजनात्मकता, तो सृजनात्मकता व्हाट इज क्रिएटिविटी, तो सृजनात्मकता आखिर होता क्या है, तो सबसे पहले आपको उसको समझना होगा ना कि सृजनात्मकता है क्या, तभी तो सृजनात्मकता से संबंधित जो सवाल आपसे पूछे जाएंगे उसका जवाब आप तुरंत दे देंगे। तो मेरा कहने का मतलब ये हुआ कि आपको CTET को क्लियर करने के लिए सबसे पहला जरूरी बात यह है कि आपको उस शब्द के अर्थ को समझना पड़ता है, उसके मीनिंग को समझना पड़ता है। जब उसके मीनिंग को आप समझ लेंगे तो आपको क्वेश्चंस को हल करने में बिल्कुल आसानी हो जाएगा। तो हम आपके सामने बहुत कम क्वेश्चन लेके आए हैं, लेकिन ये पूरे अंडरस्टैंडिंग के साथ में पूरे व्याख्या सहित है, इसको समझने का आप कोशिश कीजिएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एक पर कहता है कि बच्चों की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए। ठीक है, जो बच्चों का जिज्ञासा है उसको शांत करनी चाहिए। जिज्ञासा मतलब कुछ जानने की इच्छा, जैसे कि कुछ छोटे जो नन्हे बच्चे हैं होते हैं जो बाल अवस्था में रहते हैं, तो बाल अवस्था को कहा गया है प्रश्नकाल।
प्रश्नकाल का मतलब ये होता है कि बच्चे बहुत सारे प्रश्न आपसे करेंगे तो उसका जिज्ञासा रहता है कुछ कुछ चीज़ों के बारे में जानने का, जो भी नवीनतम चीज़ है जो वो नहीं देखा है, आप भले उसके बारे में समझ रहे हैं लेकिन वह उस दुनिया से अभी अपरिचित रहता है, मतलब कि अभी उसका परिचय उस दुनिया से नहीं हुआ रहता है, इसीलिए उस चीज़ को जानने की इच्छा उसमें रहता है, उसको हम लोग कहते हैं जिज्ञासा। तो कहता है कि बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए, मतलब किसी चीज़ के बारे में जानने की अगर बच्चा इच्छा कर रहा है तो उसको हमको कब शांत करना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक, जब शिक्षक फुर्सत में हो, अर्थात तो कोई बच्चा सवाल अभी किया है और कोई बच्चा, मान लीजिए आप पेरेंट्स है, पापा मम्मी है, आपसे बच्चा अभी सवाल करता है तो आप बोलिएगा ठीक है कल इसके बारे में हम कल बताएंगे तुमको, नहीं, ये बात तो बिल्कुल गलत हो गया। इसीलिए जब फुर्सत में हो तब आपको नहीं बताना है उसकी जिज्ञासा को, ये बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो क्या कहता है, जब विद्यार्थी फुर्सत में हो। अब ऐसा तो नहीं करेंगे ना कि विद्यार्थी बिजी रहेगा, तो विद्यार्थी जब व्यस्त है और उस समय आपसे वह सवाल पूछता है, ठीक है, उस समय वह उसको जानने की जिज्ञासा है तो वह व्यस्त है, फिर भी आप उस समय उसको बताने का कोशिश कीजिएगा तो उसको जानने की जिज्ञासा है, वह आराम से उस चीज़ों को सुन सकता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर दो भी गलत हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन कर रहा है कुछ समय पश्चात, मतलब कि जिस समय विद्यार्थी पूछ रहा है उसके कुछ देर बाद बताएंगे। अगर विद्यार्थी पूछा कि मम्मी ये बताओ क्या है, या पापा ये बताओ क्या है, या, या सर ये बताइए क्या है, तो उसको बोलेंगे ठीक है थोड़ा देर बैठो हम बताते हैं, नहीं ये भी गलत है। तो देखिए जिज्ञासा को शांत करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई है, मतलब कि ये कि यहाँ पर अगर एक विद्यार्थी है, ठीक है, एक विद्यार्थी है, इस विद्यार्थी के द्वारा जो अभी पूछा गया है, जो कहा गया है कि हमको इसके बारे में बताइए, ठीक है, तो आपको तुरंत उसी समय उसके बारे में उसको बताना होगा। यह मनोविज्ञान कहता है, साइकोलॉजी कहता है, क्योंकि तभी उसका जिज्ञासा शांत होगा, क्योंकि बच्चे का जिज्ञासा बड़ा ही उथल-पुथल वाला होता है। अगर आप उसके जिज्ञासा को तुरंत उसी समय शांत नहीं करेंगे तो उसमें बहुत सारा समस्या आगे चलकर आने लगा। इसीलिए ध्यान रखना है आपको कि बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए कब, जब शिक्षक फुर्सत में हो, बिल्कुल गलत बात, जब विद्यार्थी फुर्सत में हो, बिल्कुल गलत, कुछ समय पश्चात ऐसा भी नहीं, तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई, अर्थात जिस समय उसे क्वेश्चन किया गया है, जिस समय उसको वह चाहता है कि हमको क्वेश्चन का जवाब मिले, उसी समय आपको उसके जिज्ञासा को शांत करना है। ये बिल्कुल सही आंसर है, एक का चार नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
दो नंबर क्वेश्चन ये कहता है कि बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है। नैतिकता वर्ड आपके सामने आया है। सबसे पहले समझना है आपको कि ये नैतिकता है क्या। मोरालिटी का नाम सुने सुने होंगे, मोरल मोरल वैल्यू का नाम सुने होंगे, नैतिक मूल्य का नाम सुने होंगे। आप दो वर्ड के बारे में अवश्य जानते होंगे अगर आप CTET का तैयारी करते होंगे तो। एक होता है क्या, संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास जिसको हम लोग बोलते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ठीक है। और दूसरा जो होता है हमारा, दूसरा जो होता है हमारा वो होता है हमारा कौन सा, तो न उसको, उसको हम लोग बोलते हैं मोरल डेवलपमेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं नैतिक विकास, ठीक है। तो नैतिक विकास जो होता है हमारा वही नैतिकता है, अर्थात मोरल वैल्यू या मोरल डेवलपमेंट का मतलब ये हुआ कि कुछ नैतिकता की बातें जो बड़े बुजुर्गों के द्वारा, जो प्रतिष्ठित व्यक्तियों के द्वारा, जो हमारे घर में जो हमारे पेरेंट्स है वो हमको बताते हैं, या हमारे देश के जो महान पुरुष लोग हैं कुछ नैतिक बातें कहकर चला गया है कि अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हो तो आप जीवन में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। जैसे गांधी जी द्वारा कुछ कही गई बातें, ठीक है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा कुछ कही गई बातें, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा कुछ कही गई बातें, ठीक है। अर्थात गांधी जी ने कहा कि हमेशा हमको जो है झगड़ा नहीं करना चाहिए, हमको जो है हमेशा सत्य के मार्ग पर चलना चाहिए, ठीक है। दूसरा बात, कोई महापुरुष या आपके घर में माता-पिता आपको कहते हैं कि सुबह सुबह जगकर मम्मी पापा का चरण स्पर्श करना चाहिए, ये चरण स्पर्श जो है ये नैतिक बातें हैं, ठीक है। उसके बाद में हमको यह भी बच्चे को सिखाते हैं कि बेटा अगर हमारे घर में कोई जो है बड़े बुजुर्ग आते हैं तो उनका आदर करना चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए, उनका चरण स्पर्श करना चाहिए, उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। ये सब नैतिक बातें हम लोग किसको सिखाते हैं, तो अपने बच्चों को सिखाते हैं जो आपके घर में रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये है कि बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या है। तो नैतिकता के बारे में वो समझ गए ना। नैतिकता का मतलब ये हुआ कि वह बातें जो आप नैतिक रूप से बच्चों को सिखाते हैं, मतलब कि महापुरुषों द्वारा हमारे आपके द्वारा जो कही गई बातें है, जो जिसके मार्ग पर चलने पर सही प्रतीत होता है कि चरण स्पर्श करना, बड़ों का सम्मान करना, बड़ों के सामने ज़्यादा नहीं बोलना, ठीक है, और उसके बाद में बड़े का जो है आदर करना, ये सब क्या है, नैतिक बातें हैं। तो बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना, ठीक है, मतलब कि इन सब चीज़ों का आदत डालने के लिए कि हाँ भाई बड़ों का आदर करना चाहिए, ठीक है, उसके बाद में बड़ों का सम्मान करना चाहिए, सुबह सुबह जगकर अपने अपने माता पिता का चरण स्पर्श करना चाहिए। ये सब बात सिखाने के लिए आप अपने बच्चों को रामायण और महाभारत देंगे पढ़ने के लिए क्या?
ऑप्शन नंबर एक तो यही कर रहा है ना कि उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना, मतलब कि रामायण महाभारत उसको पढ़ने के लिए देंगे कि बेटा ये पढ़ो, इसमें से नैतिक बात तुमको निकलेगा और उससे जो है तुम उसके बाद में तुम अपने परिवार में फॉलो करना उस चीज़ को। बिल्कुल गलत है ये चीज़ें, ठीक है। दो नंबर कहता है कि शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना, ठीक है। और तीन नंबर ऑप्शन यह कहता है कि उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना, अर्थात नैतिक बातें का मतलब ये हुआ कि बच्चे अगर नैतिकता में सफल रहते हैं तो हम लोग यह समझेंगे कि उसका इवैल्यूएशन काफ़ी बढ़िया तरीका से हो रहा है। अगर वह नैतिक बातों पर ध्यान नहीं दे रहा तो हम लोग समझेंगे इवैल्यूएशन उसका अच्छा नहीं हो रहा है। नहीं, इवैल्यूएशन से नैतिकता का कोई संबंध नहीं है, ठीक है। उसके बाद में चौथा है उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना। ये तो बिल्कुल भी गलत हो गया, ये तो बिल्कुल आप काट दीजिए। कभी भी नैतिक बातों को हम लोग उपदेश देकर नहीं सिखा सकते। उपदेश देने का मतलब समझते हैं थेसिस, थेसिस, थेसिस देना। जैसे ना किसी चीज़ के बारे में सिर्फ आप कह रहे हो कि हमको ऐसे करना चाहिए, हमको बड़े बुजुर्गों का जो है सम्मान करना चाहिए, बड़े का सम्मान करना चाहिए, अपने माता-पिता का चरण स्पर्श करना चाहिए, अपने से बड़ों को हमेशा सादर प्रणाम करना चाहिए। ये सब बात आप अपने बच्चों के ऊपर थेसिस देते हैं, लेकिन आप उस चीज़ को नहीं करते हैं, ठीक है। तो आप जब तक नहीं करेंगे तो वह उपदेश देने से कुछ नहीं होगा। आप अपने परिवार में कितना भी बच्चों को उपदेश दे दीजिए कि ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, ये गलत है, चोरी करना पाप है, चोरी करना अच्छी बात नहीं है, पैसा चुराना अच्छी बात नहीं, ये सब बात आप कह रहे हो, गाली देना गलत बात है, लेकिन आप खुद करते हो उस चीज़ को, ठीक है। तो वो हो गया कि आपको थेसिस देने से बच्चे कभी भी उसमें नैतिकता का स्थापना नहीं होगा, ठीक है। आपको क्या करना होगा नैतिकता की स्थापना के लिए कि शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना, अर्थात कहने का मतलब कि बच्चे सबसे ज़्यादा नैतिकता की भावना को तभी सीख पाएँगे जब आप जो है उसको खुद एक शिक्षक जो है हमेशा बच्चों का आइडियल होता है, आदर्श होता है, तो आपके व्यवहार में वो चीज़ें दिखनी चाहिए। जब तक आपके व्यवहार में वो नैतिकता की भावना नहीं दिखेगा तब तक बच्चों में भी नैतिकता की स्थापना होना बिल्कुल असंभव है, ठीक है। जिसको बोलते हैं ना इम्पॉसिबल, तो बिल्कुल इम्पॉसिबल है। जब तक बच्चे, जब तक आप अपने व्यवहार में परिवर्तन नहीं करेंगे, जब तक आप अपने व्यवहार में नैतिकता को स्थापित नहीं करेंगे, तब तक बच्चे भी, जो आपके बच्चे हैं, जो आपके घर में हैं, वह भी अपने आप में नैतिकता नहीं ला पाएगा या नैतिकता की स्थापना उसमें नहीं हो पाएगा। क्लियर हुआ? तो ऑप्शन नंबर दो जो है हमारा यह क्या है, बिल्कुल राइट है। ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, आपको एक बात कि कभी भी कभी भी नैतिकता को स्थापना करने के लिए, किसी भी ज्ञान को सिखाने के लिए बच्चे को उपदेश देने से कोई उसका उद्देश्य पूरा नहीं होने वाला है। आप कितना भी थेसी दीजिए, लेकिन आपके परिवार के व्यवहार में, बिहेवियर में अगर वो चीज़ें नहीं हैं तो आपके बच्चे में भी वो चीज़ें नहीं आएगा, चाहे वो नैतिकता का हो तब, चाहे वो सामाजिकता का हो तब, मोरालिटी का हो तब, या सोशलिटी का हो तब। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो जो है बिल्कुल राइट है। देखिए हम आपको क्वेश्चन बहुत कम कराएंगे, हम ये नहीं कर रहे कि आपको क्वेश्चन हज़ारों का हज़ारों करा देंगे, नहीं, बिल्कुल नहीं। क्वेश्चन हम आपको दस, बारह, पंद्रह ही कराएंगे, लेकिन आपको समझना है कि इस क्वेश्चन में हमको क्या-क्या सीखने को मिला। ठीक है, उस चीज़ को जब आप समझने लगेंगे तो आपको कतई दिक्कत नहीं होगा CTET पास करने में, क्योंकि CTET हमेशा कहते हैं कि पहले आप हमको समझो, अंडरस्टैंड करो, तब जो है हम प्रश्न को उत्तर देने में आपका सहायता करने लगेंगे। तो इस क्वेश्चन में आपने क्या-क्या सीखा कि व्हाट इज मोरालिटी, नैतिकता होता क्या है, और नैतिकता या सामाजिकता को स्थापित करने के लिए हमको क्या-क्या उपाय करना चाहिए। तो सबसे सर्वोत्तम है कि आप अपने बिहेवियर में लाइए, आप अपने बिहेवियर में लाइए तो आपके बच्चे भी खुद पर खुद उसको देखकर अपने बिहेवियर में ला देंगे। आप उसको नहीं भी कहें फिर भी वो अपने आप लाने देंगे। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है व्यवहार। ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन ये कहता है कि विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में निम्न में क्या शामिल है। ठीक है, विकास के परिप्रेक्ष्य में देखिए, विकास का मतलब ये होता है डेवलपमेंट, विकास का मतलब होता है डेवलपमेंट। ठीक है, वृद्धि और विकास का आप नाम सुने होंगे। सबसे पहली बात आप यहाँ पर ये समझेंगे, वृद्धि जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं ग्रोथ, और विकास जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं डेवलपमेंट। ठीक है, what is difference between growth and development, वृद्धि और विकास में क्या-क्या अंतर है। तो ज़्यादा अंतर तो हम यहाँ पर आपको नहीं बताएंगे क्योंकि वृद्धि और विकास एक अलग टॉपिक है पढ़ना, लेकिन मूलतः जो बेसिक डिफरेंस है वो हम आपको बताते हैं वृद्धि और विकास में। सीधा-सीधा आप ये समझिए, वृद्धि का जो क्षेत्र है वो बहुत छोटा है, लेकिन विकास का जो क्षेत्र है वो बहुत बड़ा है। विकास के अंदर वृद्धि आता है, न कि विकास के अंदर, न, न कि वृद्धि के अंदर विकास आता है। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ, एक तरह से आप और समझ सकते हैं, ये वृद्धि जो है और ये विकास जो है, विकास को हम लोग बोलेंगे डेवलपमेंट और वृद्धि को बोलेंगे ग्रोथ।
ग्रोथ जो है एक रूप से आपको न्यूमेरिकल वे में दिखाई देगा, लेकिन डेवलपमेंट जो है न्यूमेरिकल वे में वो चीज़ें दिखाई नहीं देगा, आप उसको माप तौल नहीं सकते हैं, ठीक है। जिसको माप तौल आप नहीं सकते हैं, जो न्यूमेरिकल वे में आपको दिखाई नहीं देगा, डैट इज़ डेवलपमेंट, वह है विकास। लेकिन जिसको आप माप तौल सकते हैं और न्यूमेरिकल वे में वो चीज़ें दिखाई देगा, डैट इज़ ग्रोथ, उसको हम लोग बोलेंगे वृद्धि, ठीक है। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ कि वृद्धि और विकास में मेन बेसिक जो डिफरेंस है, कहने का मतलब ये हुआ, बेसिक डिफरेंस मतलब ये हुआ कि वृद्धि को हम लोग न्यूमेरिकल वे में माप सकते हैं, उसको जान सकते हैं, लेकिन विकास को सिर्फ हम महसूस कर सकते हैं, उसको नापा तौला नहीं जा सकता है, न्यूमेरिकल वे में कहीं लिखा नहीं जा सकता है। अर्थात दूसरे शब्दों में ये हम कह सकते हैं विकास के बारे में मैच्योरिटी, जिसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं परिपक्वता। तो परिपक्वता जो होता है वो विकास के अंदर ही आता है, ठीक है। परिपक्वता जो होता है वो विकास के अंदर ही आता है। जैसे मान लीजिए वृद्धि में आप जब बच्चा जो है पाँच साल का था तो पाँच साल में जो है वो मात्र जो है तीन फीट का था बच्चा, ठीक है, तीन फीट का था, उसका जो हाइट था बच्चा का वो तीन फीट था। लेकिन वह बच्चा जब अभी पच्चीस साल का हुआ है तो उसका हाइट जो है छः फीट का हो गया। तो तीन से छः फीट बढ़ने में कितना फीट वह बढ़ गया है, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर सीधा आपको दिखाई दे रहा है कि तीन फीट बढ़ गया है, जिसको हम लोग सेंटीमीटर मीटर से माप सकते हैं, ठीक है, जिसको एक पैमाना से हम लोग माप सकते हैं। ये इसका जो बढ़ना है तीन फीट से लेकर के छः फीट, अर्थात तीन फीट जो उसमें जो वृद्धि उस वो जो तीन से छः फीट हुआ है वो उसमें उसका क्या है, विकास नहीं है, वो वृद्धि है, ठीक है। लेकिन विकास का मतलब ये हुआ कि जब तीन साल में बच्चे क ख ग घ नहीं पढ़ पाते थे, जब तीन साल में बच्चे सिर्फ क और ख और ग पढ़ पाते थे, आज के डेट में जब छः साल के वह बच्चा हुआ है तो सीधा एक बार में क ल म कलम पढ़ लेता है, ठीक है, एक बार में च म च चम्मच चम्मच पढ़ लेता है, ठीक है। इस तरह से तो वो हुआ उसका क्या विकास, जिसको हम लोग माप नहीं सकते, उसका कोई पैरामीटर थर्मामीटर नहीं है जिससे आपको पता लग जाए कि बच्चों में कितना विकास हुआ है। लेकिन वृद्धि का पैरामीटर थर्मामीटर है जिससे हमको पता लग जाएगा कि हाँ इसका कितना ग्रोथ हुआ है। जैसे तीन साल में बच्चा दस के जी का था और जब वह अभी जो है पंद्रह साल का हुआ है तो बच्चा अभी कितना केजी का हुआ है, तो दस के जी से बढ़कर पच्चीस के जी हो गया है, अर्थात पंद्रह के जी जो बढ़ा है वो उसका वृद्धि है, न कि विकास, ठीक है। तो ये हो गया क्या हमारा वृद्धि। हम आपको समझना समझाने की कोशिश कर रहे हैं, हमको लग रहा है कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर ना आपको क्या पूछा है, विकास के परिप्रेक्ष्य में, मतलब कि किसके बारे में, ग्रोथ के बारे में आपसे पूछा है, क्लियर ना।
विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? तो रूप, दर, अनुक्रम, ये सभी शामिल है। जो उसका रेट होता है, रूप होता है, अनुक्रम होता है, एक सीरीज चलता है विकास का, ये सभी जो है डेवलपमेंट के अंतर्गत में क्या है, शामिल है। इस पर कोई भी कोई ऑप्शन ऐसा आपको नहीं दिखा रहा है जिसमें आपको मापने तौलने की बात किया जा सके। और जहाँ पर मापने तौलने की बात होगा कि तीन फीट से छः फीट, और उसके बाद में आपको यह दिखाई दे कि दस के जी से पंद्रह के जी, पंद्रह से पच्चीस के जी, तो इस तरह का जो बात होगा वो सारे हमारे ग्रोथ में आएंगे। इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट है। क्लियर हुआ? चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। एक शिक्षक को जो है, टीचर को किसका ज्ञान होना चाहिए? तो इसका ऑप्शन नंबर चार थोड़ा आप लोग देखें ना, इसका ऑप्शन नंबर चार सही होगा। ठीक है, तीन का क्वेश्चन नंबर चार पे आते हैं। शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए अध्यापन विषय का कि बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान पर। देखिए एक शिक्षक जो होता है, वो टीचर जो होता है, शिक्षक को सबसे पहले तो नॉलेज होनी ही चाहिए। और पता है सबसे पहले नॉलेज क्या होना चाहिए? अभी हम इस क्वेश्चन पर नहीं जा रहे हैं, बस ये समझिएगा, शिक्षक को सबसे पहले नॉलेज उसके अपने विषय वस्तु के बारे में ज़रूर होना चाहिए। अर्थात आप जिस विषय के टीचर हैं उसमें आपका पूर्व मतलब पूर्ण अनुभव होना चाहिए। अर्थात उस विषय वस्तु के बारे में आप विस्तृत जानकारी रखते हैं या नहीं। तो सबसे पहले आप जिस विषय का टीचर हैं उस विषय के टीचर से संबंधित जो भी आपका विषय है उस सब्जेक्ट को आप पूर्ण रूप से जानते हैं या नहीं। तो सबसे पहले आपको तो अध्यापन विषय के बारे में जानकारी होनी ही चाहिए। ठीक है, तो ये तो सही है भाई कि अध्यापन विषय का, ये तो बिल्कुल राइट कह रहा है। बाल मनोविज्ञान का, हाँ साइकोलॉजी का भी आपको ज्ञान होना चाहिए। साइकोलॉजी का जब तक ज्ञान नहीं रहेगा, साइकोलॉजी का जब तक ज्ञान नहीं रहेगा तब तक आप बच्चे को समझ नहीं पाएंगे। कहा गया है अभी आधुनिक युग में बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली चलता है। बाल केंद्रित को हम लोग बोलते हैं चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, और केंद्र में जो उसमें रखा जाता है वो बालक को। और पता है बालक को केंद्र में क्यों रखा जाता है? क्योंकि बालक को केंद्र में रखने के पीछे कारण ये है कि उसके रुचि के अनुसार, उसके इच्छा के अनुसार हम काम करेंगे। That is child centred education, वही तो हमारा कहलाता है बाल केंद्रित शिक्षा। बट यहाँ पर समझने वाली बात ये है कि जब तक आप बच्चे के मनोविज्ञान को जब तक नहीं समझेंगे, मनोविज्ञान एक तरफ यह भी कहता है कि बच्चों से आपको फ्रेंडशिप रिलेशन बना कर रखना है, मित्रवत संबंध बना कर रखना है। तो मित्रवत संबंध बनाने का मतलब ये हुआ कि आपके उसके साइकोलॉजी के बारे में जानना होगा।
आपको उसके साइकोलॉजी के बारे में जानना होगा कि उसका मन का विज्ञान क्या कहता है, ठीक है। तो आपको एक शिक्षक होने के नाते आप जिस विषय के टीचर हैं, सबसे पहले उस अध्ययन अध्यापन विषय का जानकारी आपको होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। शिक्षा संहिता का ज्ञान, अर्थात कहने का मतलब ये हुआ जो एजुकेशन का जो साहित्य है उस साहित्य का आपको ज्ञान होना चाहिए। अर्थात ये भी बात सही है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं, तीन नंबर सही हम कह सकते हैं कि अगर ये ये हमको जानकारी नहीं भी रहेगा फिर भी मेरा काम चल सकता है। लेकिन ये एक नंबर दो नंबर ऑप्शन जो है अध्यापन विषय का और बाल मनोविज्ञान का, ये दोनों का ज्ञान तो रहना ही चाहिए। चलिए देखते हैं चार नंबर ऑप्शन क्या कहता है, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। अरे इसमें तो दोनों ऑप्शन आ गया, अर्थात आपको अपने विषय वस्तु का तो ज्ञान रहना ही चाहिए और उसके साथ साथ में आपको बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान रहना चाहिए। देखिए तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर बिल्कुल राइट है। आपको इस क्वेश्चन में एक चीज़ सीखने को मिला, क्या मिला? सबसे पहली बात कि आपसे जब भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको CTET में option number A, option number B, option number C, option number D, चार जो ऑप्शंस दिए रहते हैं, इस ऑप्शन में आपको देखना है। कभी-कभी आपको ये ऑप्शन भी सही रहता है, बी भी सही रहता है, सी भी सही रहता है, डी भी सही रहता है। इसमें आपको ढूंढना है कि कौन ज़्यादा सही है। अर्थात ए अगर मान लीजिए कि 40% सही है और बी जो है 30% सही है, सी 20% सही है और डी जो है हमारा वो 80% सही है, तो इसमें आप ऑप्शन नंबर चार के साथ में जाएंगे। ठीक है, CTET में यह भी आपको सोचना है और आपको चारों का चारों ऑप्शन सही है, ऐसा किसी को आप नहीं कह सकते कि इसको हम काट देंगे, बिल्कुल चारों ऑप्शन सही है, लेकिन आपको सोचना है कि कौन ज़्यादा सही है। दूसरी बात आपको ध्यान देना है कि जब भी आपको option number A, option number B और ऑप्शन नंबर सी इस तरह का ऑप्शन रहे तो आपको ऐसा लगता है कि ऑप्शन नंबर एक भी सही है, ऑप्शन नंबर दो भी सही है और ऑप्शन नंबर तीन एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें ये दोनों ऑप्शन क्या हो जा रहा है, समाहित हो जा रहा है। तो ऑब्वियसली उस सिचुएशन में हम लोग ऑप्शन नंबर तीन पर ही जाएंगे। और हम यह जानते हैं कि ए भी सही है, बी भी सही है, लेकिन तीन जो ऑप्शन आपको दे दिया है, ये तीन नंबर ऑप्शन में हमको ऐसा लग रहा है कि इसमें उपरोक्त दोनों आंसर जो है, ऑप्शन जो है समाहित हो जा रहा है, तो क्यों ना हम इसी के साथ में चले जाएं। ठीक है, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आपको जो है इस तरह का क्वेश्चन आए, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन जो है आपको पूछा गया था कि शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए, तो अभी हम बात कर रहे थे कि उसके अध्यापन विषय का होना चाहिए, बाल मनोविज्ञान का होना चाहिए, लेकिन तीन नंबर हमको ऐसा ऑप्शन मिल गया जिसमें दोनों उपरोक्त ऑप्शन शामिल है, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल राइट हो गया। आपको इस क्वेश्चन में सीखने को क्या मिला डियर स्टूडेंट्स, सीखने के चीज़ यही मिला कि सबसे पहले शिक्षक को अपनी विषय वस्तु की जानकारी होनी चाहिए और विषय वस्तु की जानकारी होने के साथ साथ में बच्चों के चाइल्ड साइकोलॉजी का भी ज्ञान होना चाहिए, उसको उसको बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि बाल मनोविज्ञान का ज्ञान अगर शिक्षक को नहीं रहेगा तो बच्चे के मनोविज्ञान को वह नहीं समझ पाएँगे और जब तक उसको नहीं समझ पाएँगे तब तक आप उसको फ्रेंडशिप मतलब मित्रवत संबंध आप कैसे बना पाएँगे बच्चों से, जबकि मनोविज्ञान में कहा गया है कि हमेशा बच्चों को अपने <coughs> शिक्षक से या शिक्षक को अपने बच्चों से मित्रवत संबंध बनाकर रखना है। तो इस सिचुएशन में आपका ऑप्शन नंबर चार जो है ये बिल्कुल राइट है। बस आपको एक चीज़ हम आप, आपसे हम बस एक चीज़ आग्रह कर रहे हैं कि क्वेश्चन पर ध्यान नहीं देना कि हमने कितना क्वेश्चन पढ़ा, आपको ध्यान देना है कि इस क्वेश्चन से हमने क्या-क्या सीखा, बस इस पर ध्यान दीजिए। अर्थात क्वेश्चन कभी भी CTET में लड़ता नहीं है, कभी भी ऐसा नहीं होगा आपको कि क्वेश्चन जो है लड़ गया। इसीलिए क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने पर न ध्यान दे करके आप यह समझे कि क्वेश्चन का अंडरस्टैंडिंग क्या है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चार तक क्लियर हो गया था, पाँच नंबर पे आते हैं। पाँच नंबर, चलिए देखिए इसमें क्या कहता है क्वेश्चन नंबर पाँच। हम्म, ये क्या हो जा रहा है, चलिए पाँच नंबर देखिए दिखाई दे रहा होगा। एक बच्चे वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? चलिए वृद्धि और विकास के बारे में कहता है। इसमें देखिए आपको बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है और इसमें थोड़ा सा समझने की आपको ज़रूरत है। देखिए यहाँ पर कहा जाता है कि एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है। अभी हमने आपको बताया वृद्धि और विकास के बारे में, आप बताएँ व्हाट इज ग्रोथ और व्हाट इज डेवलपमेंट. हमने आपको अभी बताया कि जिसको न्यूमेरिकल वे में हम माप सकते हैं वो ग्रोथ होता है, सॉरी हाँ ग्रोथ होता है, जिसको न्यूमेरिकल वे में हम लोग नहीं माप सकते हैं वो हमारा डेवलपमेंट होता है। मैच्योरिटी को हम लोग डेवलपमेंट कह सकते हैं, परिपक्वता को हम लोग विकास कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कहता है कि एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन के सबसे अच्छी विधि कौन सी है। मतलब अगर हमको ग्रोथ और डेवलपमेंट के अध्ययन के बारे में अगर हमको जानना है तो उसका सबसे बेहतर विधि कौन होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक है मनोविश्लेषण विधि। मनोविश्लेषण विधि तो फ्रायड महोदय ने दिया था। फ्रायड महोदय ने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत को प्रस्तुत किया था और इसमें तो मन के बारे में बताया गया है, तो ग्रोथ डेवलपमेंट तो इसमें आएगा नहीं, इसीलिए ऑप्शन नंबर एक जो है बिल्कुल गलत। ठीक है, आपको ध्यान देना है मनोविश्लेषण विधि को किसने दिया था। मनोविश्लेषण विधि को फ्रायड महोदय ने दिया था और उन्होंने मन को तीन प्रकार में भागा बांटा था इसी विधि में, जिसको हम लोग जानते हैं, आप लोग भी जानते होंगे, चेतन मन, अचेतन मन और अर्धचेतन मन, इड, ईगो, सुपर ईगो के बारे में आप जानते होंगे। ठीक है, तो ये मनोविश्लेषण विधि बिल्कुल भी वृद्धि और विकास से संबंधित नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल कट गया। तुलनात्मक विधि, तुलनात्मक विधि का मतलब ये हो गया कि तुलना करके उसके बारे में जानकारी लेना, ये भी वृद्धि और विकास से बिल्कुल भी संबंधित नहीं है। सांख्यिकी विधि, स्टैटिक्स, स्टैटिक्स मेथड तो इसमें कहीं आता ही नहीं, क्योंकि स्टैटिक्स का कोई रूल जो है ग्रोथ और डेवलपमेंट पर नहीं लगता है। जब ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर कौन होगा, विकासीय विधि। ठीक है, डेवलपमेंट मेथड अर्थात वृद्धि और विकास के अध्ययन की सबसे अच्छी विधि जो है वो हमारा विकासीय विधि, ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल राइट है। क्लियर हुआ, अर्थात ऑप्शन नंबर तीन जो है हमारा क्या है, बिल्कुल राइट है। आपको यहाँ पर क्या चीज़ें समझ में आया? समझ में यह आया कि आपको कभी-कभी ऑप्शंस को CTET में हटाने का ढंग सीखिए। कभी ये मत सोचिएगा कि ये क्वेश्चन जो हमसे कर रहा है इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा होगा। आंसर को ढूँढने से ज़्यादा बेहतर है कि आप आंसर काटने का ढंग सीखिए कि ये भी ऑप्शन नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, तो होगा कौन, जो चार ऑप्शन दिया और तीन जब नहीं होगा तो ऑप्शन नंबर यही तो होगा। अर्थात आपको यह समा, यह चीज़ें अपने आप में विकसित करनी है आपको कि हम क-, हमारा सोच जो है, थिंकिंग हमारा इस तरह से बढ़े कि हम ऑप्शंस को छांटने लगे। जब आप, आप ऑप्शन को हटाने का ढंग आप में विकसित हो जाएगा, यकीनन उस दिन आपका CTET निकल जाएगा। ठीक है, तो हम आपको वही चीज़ कराने का कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर विकासीय विधि जो है इसका आंसर होगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल राइट है। ठीक है, चलिए उसके बाद में देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः की तरफ आते हैं। गर्भ अवस्था का समय है, जो गर्भावस्था का समय होता है वह है गर्भधारण से जन्म तक, जन्म के प्रथम वर्ष तक, मतलब कि जन्म जब हो जाता है, जन्म से प्रथम वर्ष तक गर्भ अवस्था जो है, जन्म हो जाएगा तो फिर गर्भ अवस्था क्यों, इसका मतलब ऑप्शन तो बी गलत हो गया ना। गर्भ जन्म से प्रथम वर्ष तक मतलब जन्म हो गया बच्चे का और उसके जन्म हो गया, जन्म से एक साल बाद तक उसका गर्भ अवस्था रहता है क्या? नहीं, बिल्कुल गलत बात है। तो ऑप्शन नंबर दो जो है बिल्कुल कट गया। चलिए तीन कहता है गर्भधारण के समय, गर्भधारण के समय गर्भ अवस्था हम लोग नहीं कह सकते हैं। गर्भधारण का समय का मतलब ये हुआ कि जिस समय, जिस समय जो है गर्भधारित होता है उस समय के समय को केवल हम लोग गर्भावस्था नहीं कहते हैं, बल्कि गर्भावस्था हम उसे कहते हैं गर्भधारण से जन्म तक के समय को हम लोग गर्भावस्था के नाम से जानते हैं। तो गर्भावस्था के बारे में आप सभी भी इतना तो जानते ही होंगे कि गर्भावस्था का समय वह समय कहलाता है जब गर्भधारण से लेकर के और जब तक बच्चा जन्म नहीं लिया रहता है उस समय के पीरियड को हम लोग गर्भ अवस्था का टाइम कहते हैं, गर्भावस्था का समय कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक जो है ये इसका क्या है, बिल्कुल राइट है। ठीक है, ये ऑल पेडागोजी का क्वेश्चन है, सभी विषय के शिक्षा शास्त्र में आपको यहाँ से सवाल पूछेगा। मनोविज्ञान में भी यह काम देगा, हिंदी में भी काम देगा आपको, गणित में भी काम देगा, हर एक विषय में आपको यह काम देगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर जो है कितना है, सात। चलिए सात नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। सीखने की परिघटना में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक घटक नहीं है? तो सीखने की परिघटना में निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक घटक नहीं है? मतलब सीखना मतलब कि ये हुआ लर्निंग। सीखने को हम लोग क्या बोलेंगे, लर्निंग। तो कहता है कि सीखना, और उसी लर्निंग को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, जैसा कि अधिगम के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। तो अधिगम का मतलब ही होता है लर्निंग, और लर्निंग जो है बच्चे जब करके कुछ सीखते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा सीखते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि शिक्षक रहेगा तभी बच्चे सीखेंगे। सबसे पहली बात है कि सीखने के परिघटना में आपको अधिगमकर्ता होना चाहिए, और अधिगम का मतलब होता है ना, आप जानते हैं अधिगम को हम लोग बोलते हैं लर्निंग, और अधिगम का मतलब ये होता है अधि जोड़ गम। अधि मतलब ये होता है ज्ञान, और गम मतलब होता है जाना, मतलब कि ज्ञान की ओर जाना। सरल भाषा में हम लोग इसका परिभाषा ऐसे करते हैं, अधिगम को सीखने का हम लोग परिभाषा इस तरह से करते हैं कि अनुभव के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। ठीक है, तो सीखने की परिघटना में निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक घटक नहीं है? तो सबसे पहले ये सीखने के परिघटना में तो अधिगमकर्ता होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। अगर जब सीखने वाला ही नहीं रहेगा तो फिर वहाँ पर सीखने की परिघटना का क्या मतलब होगा। ठीक है, उसके बाद में आंतरिक अवस्था, उसका आंतरिक अवस्था, उसका रियल स्टेज में आपको सीखना हो रहा है कि नहीं। अधिगमकर्ता तो है, लेकिन बच्चा अगर तीन साल का है, चार साल का है, तो उसके स्टेज के लेवल के अनुसार आप सिखाएंगे ना, तो उसका आंतरिक अवस्था भी उस समय मजबूत होना चाहिए और उसका स्वास्थ्य भी, आंतरिक अवस्था स्वास्थ्य भी उसका अच्छा होना चाहिए। दूसरा ये है प्रेरक, उसमें एक इच्छा होनी चाहिए सीखने के लिए। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ कि सीखने के लिए अगर आपको इच्छा, एक प्रेरक नहीं होगा अंदर से, तो आप उस चीज़ को नहीं सीख पाएंगे। अगर आपके पास शिक्षक न भी रहे, अगर ये तीन चीज़ आपके पास में है तो आप उस चीज़ को सीख सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि शिक्षक आपके पास रहेगा तभी आप सीख पाएंगे, नहीं। सीखने के लिए सबसे पहले अधिगमकर्ता मतलब आपका होना ज़रूरी है। उसके बाद में आपका स्वास्थ्य का ठीक रहना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद में आपको एक अंदर से प्रेरक होना चाहिए, इंटरनल ऐसा होना चाहिए कि नहीं हमको सीखना है, नहीं हमको करना है, हमको करना है। तो उस स्थिति में अगर आपके पास शिक्षक न भी रहे फिर भी ये तीन चीज़ें अगर आपके पास में हैं तो कोई समस्या सीखने में नहीं होगा। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर वही तो क्वेश्चन कह रहा है ना कि आवश्यक घटक नहीं है, तो ये वाला आवश्यक घटक नहीं है। अगर शिक्षक नहीं भी रहे, अगर आपके पास में ये तीन चीज़ें हैं, ऑप्शन नंबर एक दो तीन, तो आप सीखने की परिघटना में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन बहुत ही कंफ्यूजन है, कभी-कभी बच्चे यहाँ पर दो नंबर वाला ऑप्शन पे आप लोग चले जाएंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि अधिगमकर्ता भी चाहिए, प्रेरक भी चाहिए, जब तक शिक्षक नहीं रहेगा तो सीखेगा कैसे, लेकिन नहीं, गलत।
आपको यह सोचना है, आंतरिक अवस्था उसका बहुत रहना जरूरी है। अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहे और उसके पास में आप हैं, आपके शिक्षक भी हैं, आपको मोटिवेशन भी हो रहा है कि नहीं हमको करना है करना है, लेकिन आपको इंटरनल स्टेज जो है, आपका इंटरनल अवस्था जो है वो ठीक ही नहीं है, तो आप सीख पाएंगे क्या? नहीं सीख पाएंगे, ठीक है ना। तो आप जो है ना, बहुत लोग जो है इस वाले ऑप्शन पर चले जाते हैं, लेकिन यही चीज़ आपको सिचुएशन को ध्यान रखना है। क्या आप बिना शिक्षक के बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं? क्या पढ़ पाते हैं? बिना शिक्षक के बच्चे जो है कुछ अच्छा नहीं कर पाते हैं क्या? बिल्कुल अच्छा पढ़ कर पाते हैं। उसमें प्रेरक होना चाहिए। प्रेरक जब तक नहीं रहेगा तब तक सही में बच्चे उस चीज़ को अच्छे से नहीं कर पाएंगे। अगर उसमें एक इंटरनल मोटिवेशन जब तक नहीं होगा तब तक उस चीज़ को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन में थोड़ा सा त्रुटि है, इसीलिए उस पर ध्यान नहीं देंगे। नौ नंबर पर देखिए, बच्चा किस प्रकार सीखता है? तो बच्चे जो है किस प्रकार सीखता है, देखिए बच्चा जो है किस प्रकार सीखता है, पुस्तकें पढ़कर सीखता है, परिचर्चा के द्वारा सीखता है, प्रश्न पूछकर सीखता है, कई प्रकार से। आप बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? तो बच्चे तो सीखते हैं भाई, पुस्तक पढ़कर भी बच्चे सीखते हैं। चर्चा परिचर्चा का मतलब समझते हैं ना कि कुछ बोलकर पढ़ाना, कुछ चर्चा करके पढ़ाना। जैसे प्ले स्कूल में आप देखते होंगे कि दीवार पर जो है A for apple, B for ball, C for cat, इस तरह से जो है लगा रहता है, और उस पर हम लोग चर्चा करते हैं कि बेटा देखो ये बॉल, ये है कैट, ये है डॉग, ठीक है। इस तरह से हम लोग चर्चा परिचर्चा करते हैं तो बच्चे उसके द्वारा भी सीख लेते हैं। पुस्तक को पढ़ाकर भी हम बच्चे को सिखा देते हैं, प्रश्न पूछकर भी हम लोग बच्चे को सिखा देते हैं। कैसे प्रश्न पूछकर, जैसे मान लीजिए कि डॉग जो है रोड पर दौड़ रहा है, तो बोलना है कि बेटा बेटा ये बताओ क्या है, तो बोलेगा डॉग। अच्छा डॉग का स्पेलिंग बताओ, तो बोलेगा फिर से बच्चा डी ओ जी डॉग, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्न पूछकर भी बच्चों को सिखा सकते हैं। तो बच्चे कई प्रकार से सीख सकते हैं। यहाँ तो ऑप्शन नंबर चार दे ही दिया है ना कि कई प्रकार से, तो इसमें फिर सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, बच्चे बहुत से प्रकार से उस चीज़ को सीख सकते हैं। अर्थात ऑप्शन नंबर चार जो है हमारा क्या है, वो बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नौ दस नंबर पे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए दस नंबर पे, चलिए यहाँ पे दस नंबर, दस नंबर, चलिए पता है कि एकीकृत छात्र केंद्रित अधिगम के लिए, एकीकृत छात्र केंद्रित अधिगम के लिए पाठ्यक्रम में निम्नलिखित में से क्या लाभकारी नहीं है? छात्र का अभिप्रेरण विकास, मतलब कि छात्र केंद्रित का मतलब समझ रहे हैं ना, छात्र केंद्रित का मतलब इसको देखिए, ये जो छात्र केंद्रित है ये बाल केंद्रित इसको कह सकते हैं। कौन केंद्रित बताइएगा, इसको हम लोग बाल केंद्रित कह सकते हैं। बताइए छात्र केंद्रित में और बाल केंद्रित में अंतर बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग इसी में कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये सर तो पढ़ा है बाल केंद्रित, यहाँ पर है छात्र केंद्रित, तो यही तो है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, यही तो है छात्र केंद्रित या बाल केंद्रित। तो कहता है एकीकृत छात्र केंद्रित अधिगम के लिए पाठ्यक्रम में निम्नलिखित में से क्या लाभकारी नहीं है?
ध्यान रखना आपको कौन सा नहीं है, है वाला को पहले हटाएँगे। छात्र का अभिप्रेरणा का विकास, ठीक है, अभिप्रेरण विकास, अर्थात अगर आपको छात्र को मोटिवेशन नहीं रहेगा तो उस चीज़ को बच्चे सीख पाएँगे क्या? आप बताइए। सबसे पहले आपको सीखने के लिए मोटिवेशन रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऑप्शन नंबर एक तो है सहकर्मी संचार का विकास, अर्थात सहकर्मी संचार का कम्युनिकेशन डेवलपमेंट आप में होना चाहिए। एजुकेशन जो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, अगर आपका कम्युनिकेशन डेवलपमेंट नहीं है फिर भी उससे बच्चे नहीं सीख पाएँगे। और छात्र शिक्षक संबंध का निर्माण, ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमने आपको अभी बताया छात्र, ये जो छात्र शिक्षक संबंध का निर्माण हमने अभी बताया कि दोनों के बीच में एक आपसी रिलेशन होना चाहिए, बच्चे और शिक्षक के बीच में, छात्र और शिक्षक के बीच में, और वो उसका मित्रवत संबंध होना चाहिए, क्योंकि उसके साइकोलॉजी के बारे में वो जानते हैं, तो ये तो उसका रिलेशन रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो मित्रवत रिलेशन रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर मित्रवत रिलेशन नहीं रहेगा तो बच्चे सीख ही नहीं पाएँगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार है खोज या सक्रिय अधिगम का ह्रास, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। ह्रास का मतलब समझ रहे हैं ना कि उसको हटाना, उसको ख़त्म करना, उसको हटाना या ख़त्म करना। अब जो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन सिस्टम में पाठ्यक्रम में निम्नलिखित में से क्या लाभकारी नहीं है, तो बिल्कुल यह लाभकारी नहीं है, क्योंकि खोज या सक्रिय अधिगम का ह्रास न करके उसको तो देना है ना। ह्रास का मतलब ये हुआ कि उसको हटा रहे, धीरे धीरे ख़त्म कर रहे हैं, नहीं ख़त्म नहीं करना है, खोज और सक्रिय को बढ़ाना है, उसको बढ़ावा देना है, न कि ह्रास करना है। तो ये जो है आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर चार गलत हो गया, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसका दस का ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ध्यान रखेंगे आप कि क्या पूछ रहा है, नहीं है, ठीक है ना, तो ये वाला नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार सही। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कुछ त्रुटि है, बारह नंबर पर आते हैं। चलिए, संज्ञानात्मक विकास का अर्थ है, संज्ञानात्मक विकास, देखिए संज्ञानात्मक विकास जिसको हम लोग बोले हैं क्या, कॉग्निटिव डेवलपमेंट। संज्ञानात्मक को हम लोग बोलते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट। डियर स्टूडेंट्स, आप ध्यान रखेंगे इस बात का, संज्ञानात्मक विकास का मतलब होता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, और कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो है, कॉग्निटिव जो है ये पूरा पूरा हमारे मस्तिष्क से जुड़ा हुआ रहता है। कॉग्निशन, संज्ञान या कॉग्निटिव पूरा पूरा हमारे मस्तिष्क से संबंधित रहता है, ठीक है। तो इसका जो है पूछ रहा है कि संज्ञानात्मक विकास का क्या अर्थ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक अभियोग्यता का विकास, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो आप बताइए, ऑप्शन नंबर दो जो है बच्चे का, बच्चे का विकास। संज्ञानात्मक का मतलब तो हम आपको बताएँ मस्तिष्क से रिलेटेड है ना, तो बच्चे के विकास में तो सारा चीज़ आ जाएगा। बच्चे का विकास का मतलब तो हो गया सोशल डेवलपमेंट, उसका जो है मोरल डेवलपमेंट, उसके बाद फिजिकल डेवलपमेंट, बहुत सारा डेवलपमेंट, तो ये तो बिल्कुल गलत ही हो गया, संज्ञानात्मक केवल यह नहीं आ सकता है। लेकिन यहाँ पर हमको मीनिंग सिर्फ संज्ञानात्मक का पूछ रहा है ना। शारीरिक कौशल का विकास, अब ये भी संज्ञानात्मक तो बिल्कुल मस्तिष्क से रिलेटेड है, और यहाँ पर कह रहा है फिजिकल, फिजिकल स्किल डेवलपमेंट की बात कर रहा है, तो ये तो भी बिल्कुल गलत हो गया। व्यक्तिगत विकास मतलब कि पर्सनल उसका डेवलपमेंट, और पर्सनल डेवलपमेंट संज्ञानात्मक का कोई मतलब नहीं है। अभियोग्यता, अभियोग्यता जो है हमारा यह मस्तिष्क से जुड़ा हुआ शब्द है, अभियोग्यता जो है हमारे मस्तिष्क से जुड़ा हुआ शब्द है, इसीलिए इसका मीनिंग हम यह कह सकते हैं संज्ञानात्मक विकास का जो मेन मीनिंग है, what is meaning of cognitive development, ये जो अभियोग्यता का विकास है ये हमारा संज्ञानात्मक विकास से बिल्कुल भी संबंधित है, इसीलिए ऑप्शन नंबर एक जो है इसका क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, जिस तरह से हम सोच रहे हैं, जिस तरह से हम आपको चीज़ें पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं, वो चीज़ें समझने का आप कोशिश कीजिएगा। सबसे पहली बात देखिए, अगर आपको CTET निकालना होगा तभी आपको इस चैनल पर या मेरे द्वारा बताए गए बातों पर आपको अमल करने का गुण विकसित होगा। अगर आपको लगेगा कि नहीं ये चीज़ें नहीं है, बहुत सारे चैनल वाले या बहुत सारे चीज़ें पढ़ा रहे हैं, इससे तो अच्छा स्मार्ट बोर्ड पर हम पढ़ लेते हैं, बिल्कुल सही बात है, आप स्मार्ट बोर्ड पर भी पढ़ सकते हैं। बट अगर जिनको अच्छा लगे, अगर आपके पास पेशेंस है, अगर आपके पास धैर्य है, अगर आप सुनने का क्षमता रखते हैं, तो यकीनन आप प्रयास, हम तो ज़्यादा क्वेश्चन आपको नहीं कराएंगे, लेकिन जितना भी कराएंगे आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, ध्यान रखेंगे इस बात का। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन पे। <clears throat> कहता है कि व्यक्तित्व की विशेषता किस रूप में बताई जा सकती है। जो हमारा व्यक्तित्व होता है उसको हम लोग बोलते हैं पर्सनालिटी। व्यक्तित्व को क्या बोलते हैं? पर्सनालिटी। और पर्सनालिटी का मतलब ये होता है कि सर्वगुण संपन्न। सर्वगुण संपन्न का मतलब ये हुआ कि आपका सभी विकास, आप एक व्यक्ति के, एक व्यक्ति में कौन-कौन सा डेवलपमेंट है या नहीं, अर्थात बोलने का ढंग आपका क्या है, चलने का ढंग आपका क्या है, किसी से बात करने का क्या ढंग है, किसी बड़ों के साथ में आप कैसा व्यवहार करते हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ें आपके व्यक्तित्व के ऊपर निर्भर करता है, आपके पर्सनालिटी के ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ पर वही कर रहा है कि व्यक्तित्व की विशेषता किस रूप में बताई जा सकती है। शारीरिक विशेषताओं का समुच्चय, बिल्कुल गलत हो गया कि केवल शारीरिक विशेषता ही व्यक्तित्व का पहचान नहीं करा सकता है। शारीरिक विशेषताओं का मतलब ये हुआ कि उसका फिजिकल जो कहते हैं ना, एक तरह से बॉडी बिल्ड, बॉडी बिल्डर होना, बिल्कुल बॉडी आपका फिट होना चाहिए। तो बॉडी फिट होने का मतलब ये नहीं है कि आपका पर्सनालिटी बहुत अच्छा है। पर्सनालिटी का केवल मतलब बॉडी फिट ही नहीं बल्कि सर्वगुण संपन्न आप में होनी, होनी चाहिए। आपका और जो है आप में, अ, चीज़ें जो है, है या नहीं, आपका कैसा व्यवहार है, कैसा बिहेवियर, वो सब चीज़ें आप में निर्भर करता है। तो तेरह का यहाँ पर सिर्फ जो है ऑप्शन आपको दे रहा है कितना, शारीरिक विशेषताओं का समुच्चय, बिल्कुल गलत हो गया, इसका विशेषता नहीं हो सकता। मनोवृत्तियाँ और शील गुणों का समुच्चय, ठीक है, ये मनोवृत्तियाँ और शील गुणों का समुच्चय, मनोवृत्ति जो होना चाहिए और शील गुणों का समुच्चय होना, हाँ ये तो सही बात है कि आपका जो है मनोवृत्ति और शील गुण होना चाहिए। परिस्थितियों के प्रति प्रतिक्रिया करने का समुचित शैली, आपको जो है किसी भी परिस्थिति के अनुसार में आपको कैसे एडजस्ट करना है वो आपके व्यक्तित्व के ऊपर निर्भर करता है। और यहाँ पर दे दिया ऑप्शन नंबर चार, ये तो बिल्कुल ऑप्शन। अब देखिए इसी तरह के क्वेश्चन में आपको कभी-कभी फंसने का चांस रहेगा। देखिए हमने आपको यहाँ पर बताया, अभी हमने ऑप्शन नंबर चार नहीं देखा था, हमने ध्यान नहीं दिया था। तो ऑप्शन नंबर एक जो था शारीरिक विशेषताओं का समुच्चय, अगर यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार नहीं रहता तब कभी भी किसी भी हालत में, किसी भी हालत में ये ऑप्शन को हम नहीं लेते, मतलब ऑप्शन नंबर एक को नहीं लेते। लेकिन हमने आपको बताया कि केवल शारीरिक विशेषताओं का मतलब ही नहीं व्यक्तित्व होता है, मतलब केवल शारीरिक विशेषता से हम लोग व्यक्तित्व का पहचान हम लोग नहीं कर सकते हैं, बल्कि शारीरिक विशेषताओं के साथ साथ में अन्य चीज़ें भी आपके साथ होनी चाहिए। मनोवृत्ति और शीलगुण होना चाहिए, परिस्थिति के साथ में आप कैसा प्रतिक्रिया कर रहे हैं, तो वो सब चीज़ें होने चाहिए। अर्थात उपरोक्त तीनों ऑप्शन जब ऑप्शन नंबर चार दे दिया, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट होगा। इन तीनों का मतलब ये समझाते चले कि देखिए व्यक्तित्व को हम लोग बोलते हैं पर्सनालिटी, और पर्सनालिटी परसोना शब्द से बना हुआ है जिसका अर्थ होता है मुखौटा, ठीक है। अर्थात पर्सनालिटी का मतलब ये नहीं होता है कि आप आपका जो है बॉडी फिट है या नहीं, आप शारीरिक रूप से बिल्कुल फिट है या नहीं, बल्कि शारीरिक रूप से फिट के साथ साथ में आपका गुण क्या है, आपका शील क्या है, आपका मनोवृत्ति क्या है, आप परिस्थिति के साथ में एडजस्ट करते हैं या नहीं। अगर आप परिस्थिति के साथ में एडजस्ट कर जाते हैं, वही आपका पर्सनालिटी है, वही आपका व्यक्तित्व है। और आपको दूसरा व्यक्ति जब इस तरह से देखेगा तो आपको कह सकता है कि हाँ इनका व्यक्तित्व बहुत ही सरल और सुझाव है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन में कुछ त्रुटि है, पंद्रह नंबर पे आते हैं। चलिए पंद्रह, चलिए पंद्रह पे आते हैं, पता नहीं कहाँ चला, हाँ चलिए पंद्रह नंबर। एक बालक की वास्तविक आयु, एक बालक की वास्तविक आयु पंद्रह वर्ष है तथा मानसिक आयु इक्कीस वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो आईक्यू, बुद्धि लब्धि के बारे में तो आप जानते होंगे, आईक्यू बराबर होता है क्या, अगर नहीं जानते तो लिख लीजिए। आईक्यू बराबर होता है ये मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुना सौ। मानसिक आयु इसका कितना है वो लिख लेना है, बटा वास्तविक आयु जितना है उतना लिख देना है, उसके बाद में गुना सौ, ठीक है। तो मासिक आयु कितना है पंद्रह गुना बटा वास्तविक आयु कितना है इक्कीस और गुना कितना हो जाएगा सौ, ठीक है। इसको आप कटा देंगे तो तीन पच्चे पंद्रह और तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है गुना भागा उसको करेंगे। सॉरी गलती हो गया क्या, मास, मासिक आयु इक्कीस दिया है, अच्छा अच्छा, मासिक आयु जो है, मासिक आयु इक्कीस है, वास्तविक आयु पंद्रह है और गुना सौ, ठीक है। तो पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच दूना बीस मरतबे कट गया, तीन सत्ते इक्कीस, सात दूना चौदह, मतलब एक सौ चालीस। इसका I Q कितना आ गया एक सौ चालीस। बस आपको कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला लिख लेना है। क्या लिखना है कि I Q बराबर, I Q को हम लोग हिंदी में बोलते हैं बुद्धि लब्धि, तो बुद्धि लब्धि बराबर होता है मासिक आयु बटा वास्तविक आयु गुना सौ। तो इस तरह से आप उसको कैलकुलेशन जब आप करेंगे तो आपको 140 आपका आंसर आ जाएगा। बस इसमें कुछ नहीं था, ऑप्शन नंबर एक जो है आपका बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह में कहता है कि बुद्धि के एकल कारण या एक तत्व का सिद्धांत के प्रतिपादक थे। बस सीधा आपको तो इस चीज़ें, कुछ चीज़ें आपको ऐसा होता है जिसको आपको याद करना ही होगा। तो सीधा आप ये समझ लीजिए कि बुद्धि के एकल कारण या एक तत्व का जो सिद्धांत दिए थे वो हमारे अल्फ्रेड बीने महोदय ने दिया था, ठीक है। एक तत्व का सिद्धांत जब भी आपसे पूछा जाए तो आपको बीने महोदय ने इसका आंसर दिया था, इसमें कोई थॉट नहीं है, ठीक है। इंटेलिजेंस का अगर एक तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक थे तो अल्फ्रेड बीने महोदय थे, इसलिए सोलह का ऑप्शन नंबर कितना हो गया, तीन हो गया। चलिए सोलह का ऑप्शन नंबर तीन। सत्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। बुद्धि के समूह कारक का प्रतिपादन किसने किया था? देखिए वहाँ था एक तत्व सिद्धांत का प्रतिपादन और यहाँ पर यहाँ था समूह कारक सिद्धांत का प्रतिपादन, तो इसको थर्स्टन ने दिया था, इसको याद रखना है आपको। इसको कौन दिया था? थर्स्टन महोदय ने दिया था, थर्स्टन महोदय ने, ठीक है। आपको याद रखना है एक तत्व सिद्धांत का प्रतिपादन कौन दिया था? अल्फ्रेड बीने, और समूह कारक सिद्धांत का प्रतिपादन कौन दिया था? थर्स्टन ने, ठीक है। समूह कारक का प्रतिपादन किया था थर्स्टन और एक तत्व का किया था अल्फ्रेड बीने, ठीक है। इस चीज को आपको रखना है याद। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह पे आते हैं। अच्छे समायोजन की विशेषता है। समायोजन देखिए, अब अच्छे समायोजन मतलब कि गुड एडजस्टमेंट आप कहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे समायोजन की क्या क्या विशेषता आपको बताते चले। देखिए अच्छे समायोजन की विशेषता, समायोजन का मतलब ये होता है, समायोजन का मतलब ये होता है एडजस्टमेंट। समायोजन को हम लोग बोलते हैं एडजस्टमेंट। ध्यान रखेंगे समायोजन कैसे होता है, कैसे होता है वो हम आपको बताते हैं। हर एक व्यक्ति का अपना एक वातावरण, जहाँ पर वह व्यक्ति रहता है उस व्यक्ति का अपना उसका एक वातावरण होता है। अगर उस वातावरण के साथ में व्यक्ति मतलब अनुकूलित हो जाता है तो वह व्यक्ति समायोजित हो जाता है। अगर वह व्यक्ति अपने वातावरण के साथ में अनुकूलित नहीं हो पाता है तो वह व्यक्ति वहाँ पर कुसमायोजित हो जाता है। तो समायोजन का मतलब ये होता है कि एडजस्टमेंट करना। व्यक्ति अपने जीवन में पूरे जीवन प्रयत्न, मतलब कि पूरा जीवन आप जो है समायोजन करते रहते हैं, हर एक चीज़ में एडजस्ट करते रहते हैं। अगर व्यक्ति में एडजस्ट की भावना नहीं आएगा तो शायद व्यक्ति का जीवन नहीं चल पाएगा। आप बस में एडजस्ट करते हैं, ट्रेन में एडजस्ट करते हैं, अपने घर में एडजस्ट करते हैं, खाना में एडजस्ट करते हैं, ठीक है, किस तरह से एडजस्ट करते हैं। आपको एक सिंपल सा उदाहरण दे रहे हैं। आज के आधुनिक बढ़ती दुनिया में आपको ऐसा लगता होगा कि हमारे पास बंगला होना चाहिए, हमारे पास गाड़ी होनी चाहिए, हमारे पास अच्छी बाइक होनी चाहिए, हमारे पास फोर व्हीलर होना चाहिए, सबको मन रहता है यह। लेकिन आप अपने आप से क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं, ठीक है। ट्रेन में जब आप जाते हैं, एक ट्रेन में चार आदमी का सीट रहता है और उस चार आदमी की जगह पर आप पांच आदमी बैठते हैं, वहाँ पर आप क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं। बस में दो आदमी का सीट रहता है, उस दो आदमी की जगह पर तीसरा आदमी जब आएगा कोई लया आपको नहीं बैठा देना चाहिए, आप उसको वहाँ पर बैठा देते हैं, वो क्या है, एडजस्ट है। तो एक व्यक्ति में समायोजन की गुण होनी चाहिए। अगर आप में समायोजन का गुण नहीं है तो आप पृथ्वी पर भार है समझिए एक तरह से। अर्थात व्यक्ति को जीवन जीने के लिए आप में समायोजन का गुण बिल्कुल आवश्यक है, ठीक है। वही समायोजन के बारे में बता रहा है कि अच्छे समायोजन की विशेषता है तो संवेगात्मक अस्थिरता। संवेगात्मक अस्थिरता का मतलब ये होता है कि उथल पुथल वाले आदमी। अब देखिए जहाँ पर आपको उथल पुथल होगा वहाँ पर आप समायोजन नहीं कर पाएंगे, और जो व्यक्ति समायोजित, जो व्यक्ति ज़्यादा उथल पुथल रहेगा, संवेगात्मक मतलब ये होता है ना इमोशनल, मतलब इमोशनल का मतलब नहीं, अब इमोशनल का मतलब ये नहीं समझ लीजिएगा कि सिर्फ दुख वाले को ही इमोशनल कहते हैं। इमोशन बहुत से प्रकार के होते हैं, हमारा क्रोध, ईर्ष्या, लव, प्यार, ये सब भी क्या होता है, इमोशन ही है। तो इमोशन के अंतर्गत में क्रोध भी आता है। जब इमोशन हम ये बात जब हम लोग कहते हैं तो हमको ऐसा जहन में दिमाग में आ जाता है कि इमोशन का मतलब दुख, तो दुख अस्थिरता का मतलब समायोजन नहीं, वो इमोशन की बात हम नहीं कर रहे हैं। संवेगात्मक अस्थिरता का मतलब ये हुआ कि आप संवेग, संवेगात्मक अस्थिरता का मतलब ये हुआ कि आप वो दुख वाला इमोशन नहीं, बल्कि इमोशन में आपको क्रोध भी आता है, उथल पुथल भी आता है। तो उथल पुथल वाले जो व्यक्ति हैं वो जल्दी एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो उसका ये विशेषता नहीं है। ऑप्शन नंबर दो देखिए क्या कहता है, सहनशीलता। तीसरा नंबर कहता है अनियमित दिनचर्या। देखिए जिसका अनियमित, जिसका कोई नियम नहीं है, दिनचर्या का मतलब कि हाँ आपने दिन भर में क्या किया, हमको दस बजे ऑफिस जाना है, चार बजे घर आना है, फिर पाँच बजे अपने बच्चे के साथ साथ जो है टाइम स्पेंड करना है, फिर छः बजे न्यूज़ देखना है। तो आपका एक दिनचर्या क्या रहता है, फिक्स रहता है। दिनचर्या का मतलब आपने दिन भर में जो काम किया आपका कैसा रहा, उसको हम लोग दिनचर्या कहते हैं। और यहाँ पर तो वो आपका नियमित दिनचर्या रहता है कि दस बजे जाना है, तीन बजे आना है, इतना बजे टीवी देखना है, इतना बजे खाना खाना है, ब्रेकफास्ट करना है, सबका टाइम शेड्यूल बांटा हुआ है, ठीक है। लेकिन अनियमित दिनचर्या का मतलब ये हुआ कि उसको कोई टाइम नहीं है, आज खाएगा दस बजे, हो सकता है कि कल नहीं खाए, हो सकता है कि कल चार दिन घर पे नहीं है, तो वो अनियमित दिनचर्या वाला व्यक्ति समाज में एडजस्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो वो भी विशेषता नहीं है। आत्मविश्वास में कमी, ये तो बिल्कुल गलत हो गया कि जो व्यक्ति समायोजन का विशेषता होगा उसमें आत्मविश्वास आत्मविश्वास होनी चाहिए, और जिसमें आत्मविश्वास की कमी होगा वो कभी भी समाज में समायोजित नहीं हो सकता है। बल्कि अगर व्यक्ति के पास में सहनशीलता का गुण है वह व्यक्ति ही समाज में एडजस्ट हो सकता है। इसीलिए हम यह कह सकते हैं प्रिय स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट्स, कि अच्छे समायोजन की विशेषता यह है कि आप में सहनशीलता होनी चाहिए। अगर आपका सहनशीलता आपके पास नहीं रहेगा तो आप समाज में कभी भी एडजस्ट नहीं हो पाएंगे, आपको ऐसा लगेगा अनकंफर्टेबल सा महसूस होगा। इसीलिए आपको सहनशील रहना ज़रूरी है, और सहनशील जब आप रहेंगे तभी आप समायोजन का जो विशेषता है उसके अंतर्गत में आ, आ पाएंगे। इसीलिए ऑप्शन नंबर दो को हम बिल्कुल राइट कह सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, उन्नीस नंबर क्वेश्चन। चलिए, समायोजन से तात्पर्य स्वयं की, स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके। किसको? दूसरों को। समायोजन के बारे में अभी हमने बताया एडजस्टमेंट। तो यहाँ पर क्वेश्चन कहता है कि समायोजन से तात्पर्य स्वयं की विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन। देखिए यहाँ पर बता दिया है, अभी जो हमने आपको बताई वो चीज़ें यहाँ पर क्वेश्चन में ही बता। समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन, मतलब किसी भी परिस्थिति में आप अनुकूलित हो जाते हैं, एडजस्ट हो जाते हैं। अनुकूलित मतलब कि उसमें एडजस्ट हो जाना कि हाँ ठीक है, हम जहाँ भी अच्छे हैं, ठीक है, हमको एसी, अगर आपको ऐसा, हम हमेशा एसी में सोते थे लेकिन आज हमको पंखा मिल गया है, फ़ैन मिल गया है, टेबल फ़ैन मिल गया, कोई बात नहीं, हम इसमें एडजस्ट कर लेंगे, वो आपका अनुकूलन कहलाता है, ठीक है। ताकि संतुष्ट किया जा सके। किसको संतुष्ट कर किया जा सके बताइएगा? तो संतुष्ट करना है आपको दूसरों को, प्रेरक को, उद्देश्य को, आवश्यकता को। नहीं, बिल्कुल आवश्यकता को संतुष्ट कर किया जा सके। अभी हमने बिल्कुल अभी सेम कंडीशन ये बताया था कि आप हमेशा एसी में सोते हैं, आपको बिना एसी का नींद नहीं आता है, लेकिन कभी कभी किसी कारणवश आपको आपका एसी ख़राब हो गया और आपको लगा कि नहीं आज हमको फ़ैन से ही काम चलाना होगा, तो उसमें आपको अनुकूलित होना पड़ता है और उसमें सहनशील होना चाहिए आपको। आपको ऐसा होना चाहिए कि अरे ठीक है, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं, आज आज इसी से काम चला लेते हैं ना। तो सबसे पहले तो उसमें सहनशीलता आप में हो, आपको होनी चाहिए और तभी तो आप उस फैन के साथ में एडजस्ट कर पाओगे ना। तो वो आपका आवश्यकता से ज़्यादा रिलेटेड है, क्योंकि पहले जो आपका आवश्यकता था वो एसी था, लेकिन अभी जो है आपको आवश्यकता मिला है कि नहीं अब हमको जो है फैन से ही काम चलाना होगा, तो इसका सीधा सीधा इस एडजस्टमेंट का प्रभाव आपके आवश्यकता पर जाता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल राइट है। ठीक है, चलिए बीस नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। अंतर्नोद सिद्धांत के अनुसार अंतर्नोद के कारण अभिप्रेरणा होती है, अंतर्नोद किस पर आधारित है? तो अंतर्नोद जो होता है वो आपका किस पर आधारित रहता है? मूल प्रवृत्ति पर, प्रलोभन पर, संज्ञान पर और आवश्यकता पर। तो अंतर्नोद भी एक तरफ से होता है, एडजस्टमेंट का एक पार्ट है। अंतर्नोद के बारे में हम विशेष आपको वो मोटिवेशन के अंतर्गत में इस चीज़ों को पढ़ना है। तो मूलतः यह अंतर्नोद किस पर आधारित होता है, फिलहाल आप अभी यही जानिए कि यह भी जो है आपके आवश्यकता के ऊपर ही आधारित होता है। ठीक है, तो आपको हम 20 क्वेश्चन कराए हैं, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। और देखिए आपको सबसे पहले करना क्या है कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि वीडियो अच्छा लगा सर, आप कीप it up, आप जो है फिर से जो है नए वीडियो बनाइए या इस तरह का वीडियो बनाइए, हमको अच्छा लग रहा है, हेल्प मिल रहा है, तब आपके फीडबैक को हम समझ पाएंगे और तत्पश्चात दूसरा वीडियो फिर से हम चैनल पे डालेंगे। अगर आप इसमें कोई इंटरेस्ट ही नहीं लेंगे तो फिर हम वीडियो क्यों बनाएंगे, क्योंकि देखना तो आप ही को है ना। तो आप लोग अगर जिसको भी अच्छा लगे तो प्लीज़ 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 आप कमेंट सेक्शन में ये चीज़ ज़रूर बताएं कि हमको वीडियो अच्छा लगा और सर वीडियो और बनाया जाए, तब हम आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा वीडियो विज्ञान से रिलेटेड हो या किसी भी शिक्षा शास्त्र से रिलेटेड हो, सभी तरह के वीडियोज हम CTET से संबंधित आपको बनाते रहेंगे। उम्मीद करते हैं ये चीज़ें समझ में आपको आया होगा। मिलते हैं आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।